A good breakfast help you tackle the micronutrients deficiencies. हम एक ऐसी सोसाइटी में रह रहे हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा हमें डायग्नोसिस देखने को मिलते हैं, जैसे हार्ट डिशीज़, मेटाबॉलिक डिशीज़ या माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी, फॉलिक एसिड की डिफिशिएंसी हो गई, आयरन डिफिशिएंसी हो गई, विटामिन डी का डिफिशिएंसी हो गया। सो ओवरऑल डिपेंड करता है हमारा ब्रेकफास्ट पे, जिसमें हम अच्छे से कंज्यूम करें अपने माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स का कंजप्शन हमारा हो रहा है। अपना आप ब्रेकफास्ट अगर आप स्किप करते हैं एक दिन का, तो उसकी प्रॉब्लम आपको नेक्स्ट डे morning में होगा। नेक्स्ट डे morning में आपको ब्लॉटिंग, एसिडिटी, गैस्ट्रिक इश्यूज आएंगे। अगर आपका ब्रेकफास्ट स्किप हो गया है सो आप नेक्स्ट आप जो अपना मील ले रहे हैं लंच, उसमें आपसे ओवर ईटिंग हो जाएगी, जो आपके लिए बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। आपका फैट डिपॉजिशन होगा, आपको obesity हो जाएगी, आपको गैस्ट्रिक इशू आएगा एंड डाइजेस्टिव इश्यूज आएंगे। सो इसके लिए डोंट स्किप योर ब्रेकफास्ट और कोशिश करिए कि आप एक हेल्दी, हैप्पी, वेल नरिश्ड और एनर्जेटिक शुरुआत अपनी करिए morning की, और वो तब होगी जब आप एक हेल्दी ब्रेकफास्ट ले रहे हैं। ब्रेकफास्ट हमेशा होममेड होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप ऑफिस जा रहे हैं सो आपने मार्केट से कुछ भी समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी सुबह की शुरुआत आपने बाहर से कर ली। हमेशा घर से कुछ ना कुछ खा के निकलिए। घर पे जो भी अवेलेबल है आपके पास, इवन रात का भी अगर फूड है आपके पास, दाल, रोटी, सब्ज़ी, तो भी आप घर से खा के निकलिए, वरना काफ़ी वैरायटी है हमारे पास में। पोहा आप बना सकते हो, इडली आप बना सकते हो, चीला बना सकते हो, दलिया खा सकते हो, ओट्स खा सकते हैं। एक होलसम आप ब्रेकफास्ट करिए जिससे आपका रूटीन काफ़ी एनर्जेटिक हो और आगे चल के आपको हेल्थ इशू भी ना आए। बच्चे हमेशा अगर खाली पेट घर से निकल जाते हैं तो वो अच्छे से पढ़ने में भी उनका मन नहीं लगेगा, ना वो फोकस कर पाएंगे, ना वो कंसंट्रेट कर पाएंगे। आप भी या हम अगर बिना ब्रेकफास्ट के ऑफिस जाते हैं तो हम इंट्रैक्शन, जो हमारा सोशल इंट्रैक्शन हो रहा है उस पर हम फोकस नहीं कर पाएंगे, हम किसी को अच्छे से गाइड नहीं कर पाएंगे या अपना काम में हमारा मन नहीं लगेगा। सो इसके लिए आ, कोशिश करिए कि आप ब्रेकफास्ट करके ही घर से निकलें। हेल्दी ब्रेकफास्ट के हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन हैं आज के टाइम में। हम ओट्स खा सकते हैं, पोहा खा सकते हैं, दलिया खा सकते हैं, इडली खा सकते हैं, ढोकला ले सकते हैं। और अगर आपके पास बनाने का टाइम नहीं है तो आप मिल्क एंड कॉर्नफ्लेक्स, मिल्क या म्यूसली, मिल्क दलिया ये खा के भी आप बाहर निकल सकते हैं। फिर भी अगर आपको लग रहा है कि नहीं कंप्लीट नहीं हो रहा है आपका मील, तो आप घर में नारियल का लड्डू, तिल का लड्डू या आटे का लड्डू बना के रखिए, जो आप तुरंत ले सकते हैं, जिससे आपको एनर्जी भी मिल जाएगी। और हमेशा आप जो भी डेजर्ट बना रहे हैं या लड्डूज़ बना रहे हैं उसमें गुड़ का यूज़ करें, जो आपकी सेहत के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आपको आयरन भी मिलेगा, एनर्जी भी मिलेगी और जो वाइट शुगर के जो हार्म है वो भी आपको नहीं मिल रहा है। फ्लूइड का इंटेक आप ज़्यादा रखिए। morning में उठ के सबसे पहले जो आपके दिन की शुरुआत होती है वो चाय या कॉफ़ी से ना करके पानी से आप शुरुआत करिए। गर्म पानी भी आप ले सकते हैं, बट अगर आपको एसिडिटी की इशू आ रहा है लंबे समय से तो आप कोशिश कीजिए कि आप गर्म पानी ना लेकर के नॉर्मल जो रूम टेम्परेचर है वो वाटर का इंटेक रखिए। Basically start your day with wholesome breakfast, don't skip the meal, stay active, stay healthy. अच्छा खाइए और दिन की शुरुआत हमेशा आप एनर्जेटिक तरीके से करिए।